Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं NMDC लिमिटेड के बारे में। और गाइस यहाँ पर स्टॉक में एक तेज़ी हमें देखने को मिल रही है और बिल्कुल गाइस हर साल डिविडेंड ये स्टॉक देता है और इस साल भी डिविडेंड देने वाला है। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में तगड़े रिटर्न्स बन सकते हैं और अभी अगर आप स्टॉक्स को ख़रीदते हो तो बिल्कुल आपको भी डिविडेंड का बेनिफिट मिलने वाला है। और साथ ही गाइस अगर स्टॉक के जो लेवल्स जो बताने वाला हूँ वो लेवल भी इम्पोर्टेंट आपके लिए होने वाला है। सो गाइस अगर आपको तगड़ा पैसा कमाना है और आपको जल्दी से जल्दी आपको ऐसी इनकम चाहिए जो स्टॉक्स में आप खरीद खरीदोगे, बोनस भी चाहिए डिविडेंड भी चाहिए, तो NMDC एक सही स्टॉक है, हर साल डिविडेंड देता है और इससे अच्छा स्टॉक आपको कहीं नहीं मिलेगा। NMDC एक इंडियन गवर्नमेंट का स्टॉक है गाइस और डिविडेंड के मामले में अच्छा स्टॉक है और नाइन नाइन रुपीज़ का डिविडेंड दे रहा है पर शेयर पे, पर शेयर पे नाइन रुपीज़ का डिविडेंड है, तो काफ़ी अच्छी बात है। और देखा जाए और जितना ज़्यादा आपका इन्वेस्टमेंट होगा, जितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होगा उतना डिविडेंड आपको मिल सकता है, उतना ज़्यादा डिविडेंड आपको मिलने वाला है गाइस। और बिल्कुल गाइस तगड़े रिटर्न के मामले में अगर देखो तो इससे अच्छा स्टॉक नहीं मिलेगा और बिल्कुल आपकी कॉस्ट में मिल रहा है, सस्ता स्टॉक है। कई जो कंपनीज होती है बोनस देती है, कई सारी कंपनीज होती है जो अलग-अलग तरीके से प्रमोटर्स जो इन्वेस्टर्स है उनको खुश रखती है, बट कई सारी कंपनीज होती है जो डिविडेंड देती है, तो उनमें से है NMDC लिमिटेड. तो NMDC लिमिटेड में बिल्कुल आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो और जो नए इन्वेस्टर्स है और जो नए इन्वेस्टर्स है गाइस उनके लिए तो एक बिल्कुल ये वरदान साबित हो सकता है। जो ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता है, हर साल डिविडेंड भी देती है और अच्छा बढ़ता भी है, तो बिल्कुल सही चीज़ है। और नीचे के लेवल्स से आपको ख़रीदारी करने के लिए मैंने बोला था, नीचे के लेवल्स पे जिन लोगों ने नीचे के लेवल्स पे इसे बाय किया होगा बिल्कुल तगड़े रिटर्न उन्होंने कमाए होंगे। सो गाइस वीडियो में और आगे बढ़े उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। बात कर रहे हैं NMDC लिमिटेड के बारे में और अगर गाइस देखा जाए तो एक सौ पैंतालीस रुपये पचपन पैसे का स्टॉक का चल रहा है करंट प्राइस। और देखा जाए क्लोजिंग भी इसने इसी लेवल पे दी थी। और देखा जाए गाइस तो कितना स्टॉक बढ़ा है, कितना रिटर्न आज इसने दिया है, तो गाइस बिल्कुल दो रुपये साठ पैसे तक स्टॉक आज बढ़ा है। और देखा जाए one point eighty two percent के हिसाब से इसमें इम्प्रूवमेंट आज हमें देखने को मिला।
तो NMDC लिमिटेड एक अच्छा स्टॉक है, एक बिल्कुल आने वाले टाइम में मल्टीबैगर स्टॉक बन सकता है। अगर आप मान लो रेवेन्यूज़ के मामले में देखो या फिर नेट प्रॉफिट के मामले में, शेयर होल्डिंग पैटर्न के मामले में, होल्डिंग्स के मामले में काफ़ी अच्छा स्टॉक है। तो बढ़ते हैं आगे और देखेंगे चार्ट एनालिसिस। तो चार्ट एनालिसिस में अगर देखो तो यहाँ पर एक सीन क्लियर होता हुआ नजर आएगा, एक डबल बॉटम जैसा एक पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। डे वन चार्ट फ्रेम पर हम बात कर रहे हैं गाइस, लॉन्ग टर्म के हिसाब से ही हम बात करते हैं हमेशा स्टॉक्स में। तो डे वन चार्ट फ्रेम पर ये ट्रेड कर रहा है और कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो इस लेवल्स को यहाँ पर इन लेवल्स के अंदर ही ये ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा है। तो कहीं ना कहीं गाइस आप, मैंने यहाँ पर बोला था इस लेवल पे भी मैंने इन्वेस्ट करने के लिए बोला था, मैंने इन लेवल्स पे भी इन्वेस्ट करने के लिए बोला था। जिन लोगों ने इस लेवल पे बाय किया होगा उन्होंने तगड़े रिटर्न कमाए होंगे और जिन लोगों ने गाइस इन लेवल्स पे बाय किया होगा उन लोगों ने भी अच्छे रिटर्न्स कमाए होंगे। तो गाइस इन लेवल्स पे मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि एक रेंज में काम कर रहा है। तो इस लेवल को अगर इस लेवल पे ब्रेकआउट दे देता है तो अच्छे रिटर्न्स तो यहाँ पर बनने ही बनने हैं। और साथ ही अगर बात करें यहाँ पर इस तरीके से आपको क्लियरली कुछ चीज़ें क्लियर हो जाएगी। तो गाइस यहाँ पर कई दिनों से स्टॉक में एक सपोर्ट लेवल रेजिस्टेंस लेवल चल रहा था, यहाँ पर फिर नीचे आया स्टॉक और इस लेवल पे सपोर्ट लेके एक अच्छा पैटर्न इसने बनाया। इस लेवल को ब्रेक किया, इस लेवल को, तो इस लेवल को ब्रेक करने के बाद स्टॉक आया, सपोर्ट लिया और इस लेवल से ए फिर से नीचे आया और एक स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मिला, क्योंकि यहाँ पर से भी स्टॉक नीचे आया था। फिर इस लेवल पे सपोर्ट लेने के बाद यहाँ पर सपोर्ट लिया, यहाँ पर सपोर्ट लिया, तो यहाँ पर डबल बॉटम जैसा पैटर्न बन रहा है। तो ये यहाँ पर जो Target है 160 का Target तो हम रखेंगे ही रखेंगे, बट डिविडेंड की बात चल रही है तो काफ़ी दिनों तक ये साइडवेज भी रह सकता है। मार्केट आज पॉजिटिव था तो स्टॉक ने भी पॉजिटिविटी आज दिखाई है और बिल्कुल स्टॉक भी आगे बढ़ा है। सो गाइस यहाँ पर हमने चार्ट की बात कर ली है। सो बढ़ते हैं अब आगे, तो देखा जाएगा इस स्टॉक में पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर कितना रिटर्न दिया है। तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर रिटर्न्स के अंदाजे आप लगा सकते हो। दस रुपये पैंतीस पैसे तक अगर स्टॉक बढ़ा है तो कुछ ना कुछ स्टॉक में बात है। सेवन पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट के हिसाब से स्टॉक में अच्छा इंप्रूवमेंट भी देखने को हमें मिल रहा है। और गाइस वही अगर बात करें वन मंथ के टाइम फ्रेम पर तो क्या है, ज़ीरो पॉइंट थर्टी रुपीज़ तक स्टॉक बढ़ा है ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी वन परसेंट के हिसाब से। और गाइस वही अगर देखा जाए सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर बत्तीस रुपये पैंसठ पैसे के आसपास स्टॉक में एक अच्छा यहाँ पर मोमेंट दिखाई दे रहा है। सॉरी गाइस, अच्छा मोमेंट नहीं, यहाँ पर गिरावट दिखाई दे रही है और अठारह पॉइंट बत्तीस पे परसेंट के हिसाब से स्टॉक नीचे की ओर गिरता हुआ नजर आ रहा है। ईयर ऑन हाफ पैटर्न पे अगर देखें तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक फॉलिंग वेज जैसा पैटर्न आपको बनता हुआ नज़र आ जाएगा। फॉलिंग वेज पैटर्न यहाँ पर आपको एक बनता हुआ नज़र आ रहा है गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर कल एक अच्छा मूव आ सकता है, बड़ा मूव आ सकता है, क्योंकि काफ़ी दिनों से इसी लेवल के अंदर ही काम कर रहा है। उनतीस रुपये बीस पैसे तक स्टॉक ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर ईयर ऑन हाफ के पैटर्न पे रिटर्न दिए है पच्चीस परसेंट के हिसाब से।
तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए क्या कुछ आज स्टॉक में हुआ है तो काफ़ी कुछ अच्छी बात है स्टॉक में आज देखने को हमें मिली है। एक सौ चवालीस पॉइंट नब्बे परसेंट क्या यहाँ पर रुपए के आसपास यहाँ पर स्टॉक ओपन हुआ था। हाई लगाया था स्टॉक ने एक सौ छियालीस रुपये तीस पैसे का और लो लगाया था स्टॉक ने एक सौ चौवालीस रुपये जीरो पाँच पैसे का। मार्केट कैप के हिसाब से अगर देखें बयालीस पॉइंट इक्यावन हज़ार करोड़ के आसपास का स्टॉक का मार्केट कैप नज़र आ रहा है। 3.93% का यहाँ पर का फी रेशियो है और 5.33% का डिविडेंड भी स्टॉक देता है। तो डिविडेंड के मामले में तो स्टॉक का कोई तोड़ नहीं है, स्टॉक का तोड़ नहीं है डिविडेंड के मामले में। सो, यहाँ पर गाइस बढ़ते हैं आगे और देखते हैं क्या कुछ 52 वीक्स का हाई और क्या कुछ लो है। तो गाइस 52 वीक्स का हाई अगर देखा जाए दो सौ तेरह रुपये बीस पैसे के आसपास का हाई आपको नज़र आ रहा है और लो की अगर बात करें एक सौ तीन रुपये पैंसठ पैसे का लो भी आपको दिख जाएगा। वही गाइस अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल्स के बारे में। तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल एक सौ चौवालीस रुपये अस्सी पैसे का दिख जाएगा और सेकंड रेजिस्टेंस लेवल एक सौ छियालीस रुपये पैंसठ पैसे का दिख रहा है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल एक सौ अड़तालीस रुपये तीस पैसे का दिख जाएगा। सपोर्ट लेवल्स की बात करें एक सौ इकतालीस रुपये तीस पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकंड सपोर्ट लेवल एक सौ उनचालीस रुपये पैंसठ पैसे का है और साथ ही थर्ड सपोर्ट लेवल की बात करें एक सौ सैंतीस रुपये अस्सी पैसे का दिख रहा है। साथ ही प्राइस परफॉर्मेंस में भी अच्छा इंक्रीमेंट है गाइस और प्राइस परफॉर्मेंस से आपको पता चल जाता है। हालांकि देखा जाए तो थ्री मंथ्स के थ्री मंथ्स का यहाँ पर बैड परफॉर्मेंस है, बट प्राइस परफॉर्मेंस के एक चीज़ तो हमें क्लियर हो जाती है कि स्टॉक में डे बाय डे जो इंक्रीमेंट होता है प्राइस में तो उसका जो पता चल जाता है कि स्टॉक का नेचर क्या है। यहाँ पर वॉल्यूम्स भी अच्छे हैं, वन करोड़ के समथिंग का आज ट्रेड वैल्यू रहा है और देखा जाए तो पिछले दिन अगर यस्टरडे के मुकाबले आज कम है और यहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े काफ़ी दमदार हैं। 95% जो लोग हैं वो यहाँ पर कह रहे हैं बाय के लिए और जो 5% लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर सेल के लिए। और गाइस वही अब बढ़ते हैं आगे रेवेन्यूज़ की ओर, तो 2021 में रेवेन्यूज़ अच्छा दिया है 15,370 करोड़ के आसपास का। नेट प्रॉफिट अगर देखें तो 2021 का नेट प्रॉफिट तो एक छः हज़ार दो सौ सैंतालीस करोड़ है। शेयर होल्डिंग पैटर्न इंपॉर्टेंट है तो वो देख लेते हैं। 60.79% की होल्डिंग है यहाँ पर प्रमोटर्स की और एफआई की होल्डिंग है 6.83% और डीआई की होल्डिंग है 21.85% और जो पब्लिक होल्डिंग है 10.53% के आसपास की होल्डिंग पब्लिक की दिखने को मिल जाएगी। सो गाइस वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.